Welcome to Adda247। तो बच्चों कैसे हैं आप लोग? मैं आ चुकी हूं आपके सामने आपकी होस्ट एंड दोस्त अश्मिता एक नए टॉपिक के साथ। वो है आपका टॉपिक Computer Network। तो बच्चों बेसिकली हम पहले देखते हैं कि Computer Network होता क्या है, ठीक है, क्या इसके टाइप्स होते हैं, क्या टाइपोलॉजीज होती है, क्या एडवांटेज क्या डिसएडवांटेजेस होते हैं, वो सब कुछ आज हम इसी वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तो बच्चों Computer Network क्या होता है, आपको स-, आप एक बेसिक लैंग्वेज में समझिए कि नेटवर्क क्या है, हमारा एक सिस्टम है, ठीक है, वो सिस्टम जो कम्युनिकेट करता है एक दूसरे से। इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ कंप्यूटर की लैंग्वेज में बोले तो बच्चों कंप्यूटर की लैंग्वेज में बोलते हैं अगर हम, तो हमारा क्या है, Computer Network एक नेटवर्क है जो कम्युनिकेट करता है बहुत सारे कंप्यूटर के बीच में, बहुत सारे कंप्यूटर्स के बीच में, ठीक है, वाया नेटवर्क के थ्रू, ठीक है। अब आप देखो Computer Network ये है, ठीक है। अब इसमें कितने सारे डिवाइसेस या आप नोड या डिवाइसेस कुछ भी बोलिए, वो एक ही चीज होती है, ठीक है। अब कितने सारे डिवाइसेस इसके साथ लिंक हैं, लेकिन वो किस तरीके से लिंक है, एक कम्युनिकेशन एक नेटवर्क के थ्रू लिंक है, ठीक है, एक नेटवर्क के थ्रू। तो Computer Network आपका यही होता है। चलिए आगे देखते हैं। Computer Network बच्चों एक कलेक्शन ऑफ टू और मोर कंप्यूटर्स का होता है जो हेल्प करता है टू कम्युनिकेट मोर इजीली, ठीक है। बहुत सारे देखो इसमें भी आप देखिए बहुत सारे कंप्यूटर्स हैं, ठीक है, आप देख रहे हैं कितने सारे कंप्यूटर्स हैं जो क्या हो रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं। हम लोग उसको आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, पर कैसे कर रहे हैं, थ्रू इंटरनेट के थ्रू, ठीक है बच्चों। आप देखिए आगे, आप देखो बच्चों, मैंने आपको बताया था जैसे कि अगर कोई भी चीज हमारे पास आती है टेक्नोलॉजी के हिसाब से या कैसे भी, तो उसका एक एडवांटेज होता है और एक डिसएडवांटेज भी होता है, ठीक है। दोनों चीज हमारे पैरेलल चलती हैं, ठीक है। तो देखो बच्चों एडवांटेजेस क्या है, सबसे पहले नेटवर्किंग है वो हम देखेंगे, ठीक है। देखो ओपन टू एवरीवन, एक तो सबसे इजी होता है, सब लोग उसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। किसी के लिए ये नहीं है कि बड़े लोग हैं, छोटे लोग हैं, बच्चा है तो नहीं ओपन होगा। हम ने-, इंटर वो नेटवर्किंग को हर कोई ओपन सोर्स है, हर कोई यूज कर सकता है, ठीक है। अब क्या होती है फाइल शेयरिंग, यहाँ पे हम फाइल शेयर करते हैं, अपने डेटा को शेयर करते हैं ना बाय ईमेल के थ्रू, है ना, या किसी भी टेलनेट के थ्रू। ये बहुत सारी डिवाइसेस होती हैं जिसके थ्रू हम उसको अपने डेटा को शेयर करते हैं, ठीक है। अब आती है सिक्योरिटी। अब इतनी सारी चीजें जब मिलेंगी तो हमें सिक्योरिटी भी तो मिलेगी, है ना, सिक्योरिटी भी इसमें काफी अच्छी होती है। Easy, easy to add new device, अब हम इस नेटवर्किंग में एक नई डिवाइस को भी ऐड कर सकते हैं और इसमें साथ साथ बैकअप और स्टोरेज भी साथ ही रहता है, ठीक है। ये होते हैं हमारे एडवांटेजेस। अब बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की कि नेटवर्क डिवाइस रिक्वायर्ड। देखिए हम नेटवर्किंग की बात करते हैं तो वहां पे हमारे नेटवर्क ही रिक्वायर्ड होते हैं, ठीक है, नेटवर्क की बहुत ज़रूरत होती है उसमें, ठीक है। वायरस अटैक बहुत जल्दी हो जाते हैं और इसकी जो इंटरनेट की स्पीड जो होती है वो बहुत हाई होती है। अब फटाफट हमने एक मैसेज किया फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अब हमको नहीं भेजना होता या हमें किसी और को भेजना होता है, सडन किसी और के पास चला जाता है, तो नेट इंटरनेट की जो स्पीड होती है ना वो बहुत ज़्यादा हाई होती है, जिससे हमारे बहुत से काम गड़बड़ हो जाते हैं। तो don't worry.
चलिए आगे देखते हैं बच्चों टाइप्स ऑफ Computer Network. आप देखिए Computer Network के क्या-क्या टाइप्स होते हैं, एक बार ये भी देख लेते हैं, ठीक है। सबसे होता है PAN, personal area network. Personal area network वो नेटवर्क होता है जो हमारे पर्सनल यूज के लिए होता है। मतलब जो भी हम कोई भी नेटवर्क लगवाते हैं अपने घर में, जैसे वाईफाई लगवाया तो वो क्या हुआ, वो हमारे पर्सनल यूज के लिए, हम किसी और को तो यूज करने के लिए नहीं दे रहे ना, तो उसको बोलते हैं हम personal in area network. Okay, next होता है LAN, local area network. Local area network बच्चों जैसे कि हमारे ऑफिस या बिल्डिंग्स में यूज होते हैं, ठीक है। जैसे हम किसी ऑर्गेनाइजेशन पर काम कर रहे हैं या हम ऐसी ऐसी सोसाइटी में रह रहे हैं कि वहां पर क्या हो रहा है, लैन लगा हुआ है जो हमारी पूरी बिल्डिंग में नेट आ रहा है और हमारे पूरे ऑफिस में नेट हमको मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट होता है मैन, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ठीक है। इसमें क्या होता है, विद इन द सिटी, ये पूरे सिटी में होता है। जैसे कि आप रह रहे हैं एक पूरे सिटी में, तो वो मैन जो है पूरे सिटी में आपको लोकेट होता है, ठीक है। अब आते हैं वैन के बारे में बात करते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क। ये वाइड एरिया नेटवर्क हमारे use for country and all around the world. ये वाइड मतलब बहुत ज्यादा वाइड होता है, ठीक है, कंट्री में भी होता है और पूरे वर्ल्ड में, जितने भी वर्ल्ड में होता है वो सब जगह पे ये फैला होता है, ठीक है। ये होती है जिससे कि हम कम्युनिकेट क्या करते हैं, इजीली कर पाते हैं। अब बच्चों देखो नेक्स्ट देखिए आप कि टाइप्स ऑफ कंप्यूटर आर्किटेक्चर, ठीक है। अब आर्किटेक्चर की बात करते हैं कि कंप्यूटर पढ़ लिया, एडवांटेज पढ़ लिए, डिसएडवांटेज पढ़ लिए, टाइप्स पढ़ लिए, ठीक है। लेकिन अब उसके आर्किटेक्चर्स क्या हैं, ठीक है, वो देखिए। एक होता है आपका मल्टीपल पॉइंट और होता है पॉइंट टू पॉइंट, ठीक है। अब देखो मल्टीपल पॉइंट में क्या होता है, जिसमें दो से ज्यादा कंप्यूटर होते हैं, ठीक है। और पॉइंट टू पॉइंट क्या होता है, जो दो के बीच में बात होती है, दो डिवाइसेस के बीच में बात होती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मेरी डिवाइस ये है वन, ठीक है, और ये डिवाइस है मेरी टू, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, एक दूसरे से डायरेक्ट कांटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका point to point device, point to point connection, ठीक है। पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन होता है जो सिर्फ दो डिवाइसेस के बीच में ही होता है, ठीक है। But in case of multi point की बात करें तो हमारा एक सर्वर तो एक ही होता है, लेकिन डिवाइसेस आपकी, जैसे वन डिवाइस, एक डिवाइस यहाँ हो गई, आपकी दूसरी डिवाइस यहाँ हो गई, तीसरी डिवाइस आपकी यहाँ हो गई। तो ये होते हैं आपके मल्टी पॉइंट्स, आप समझ रहे हैं, वेरी गुड। चलिए आगे देखते हैं बच्चों, नेटवर्क टोपोलॉजीज क्या होती हैं। देखो बच्चों, सबसे पहले देखो नेटवर्क टोपोलॉजी क्या होती है, ये पूरा एक लेआउट बनाती है, ठीक है। टोपोलॉजी का पूरा एक सिस्टमेटिक वे होता है कि पूरे तरीके से हम उसको लेआउट मतलब अरेंज करते हैं नेटवर्क को डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में कि हमें अपने नेटवर्क को किस किस तरीके से अरेंज करना होता है, ठीक है। तो देखो बच्चों, ये कॉमन एग्जाम्पल्स आपके, जैसे कॉमन एग्जाम्पल्स मैं आपको बता देती हूँ। देखिए कॉमन एग्जाम्पल्स देखिए, जैसे होता है बस, स्टार और मैश, रिंग एंड ट्री। ये फाइव टोपोलॉजीज आपकी होती है, bus topology, star topology, mesh topology, ring topology and tree topology, ठीक है। ट्री टोपोलॉजी क्या होता है, ट्री टोपोलॉजी आपका कॉम्बिनेशन होता है बच्चों बस का और स्टार का, उस, उसको हम बोलते हैं ट्री, ट्री टोपोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। अब आप ये देखिए, बस टोपोलॉजी क्या होती है, सबसे पहले हम ये देखते हैं, ठीक है। आप देखते हैं वन बाय वन हम टोपोलॉजी को यही समझ लेते हैं कि टोपोलॉजीज होती क्या है। देखो बच्चों, सबसे पहले होता है हमारा बस टोपोलॉजी। सबसे पहले क्या होती है, बस टोपोलॉजी। देखो बस टोपोलॉजी क्या होती है, हमारी मल्टी पॉइंट्स होती है। जैसे मैंने आपको आर्किटेक्चर समझाया point to point and multi point, तो जो टोपोलॉजीज हैं वो इसी पर ही बेस्ड हैं, ठीक है। जैसे कि हमारी होती है बस टोपोलॉजी, ये वो टोपोलॉजी होती है एक ही जिसमें केबल पर हमारे डिवाइसेस क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं, ठीक है। जैसे वन टू थ्री एंड फोर, इस तरीके से हमारी डिवाइसेस कनेक्ट होती हैं, इसको हम बोलते हैं बस टोपोलॉजी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर क्या हो गया, मल्टी पॉइंट का हुआ। सिमिलरली नेक्स्ट देखो बच्चों, स्टार टोपोलॉजी। स्टार टोपोलॉजी में बच्चों क्या होता है कि हमारे पास एक हब होता है, एक सेंट्रल हब होता है जो एकदम सेंटर में होता है, उससे हमारे जितने भी डिवाइसेस हैं वो क्या होते हैं, वो इस तरीके से कनेक्ट होते हैं। जैसे फोर डिवाइसेस है तो फोर डिवाइसेस आपके क्या होंगे, हब से कनेक्टेड होंगे, ठीक है बच्चों। लेकिन इसका एडवांटेज ये है कि अगर आपका एक पीसी खराब हो जाता है तो दूसरे पीसी पे आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपकी ये केबल खराब हो गई तो आपके सारे पीसीस का वर्क करना क्या हो जाएगा, वो भी बंद हो जाएगा, तो पूरा सिस्टम का आपका फेलियर हो जाता है। बट स्टार टोपोलॉजी में बच्चों क्या होता है, अगर आपका ये पीसी खराब हो गया तो आपके दूसरे पीसी पे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट आपका अगर हब खराब हो गया तो आपका पूरा जो नेटवर्क है बच्चों वो भी फेल हो जाता है, ठीक है। अब तीसरी बात देखिए, रिंग। रिंग टोपोलॉजी की देखिए, रिंग टोपोलॉजी क्या होती है, जैसे आप लोग रिंग पहनते हो हाथ में एकदम सर्कल वाली, तो इसी तरीके से जो हमारे नेटवर्क होते हैं, जो हमारी डिवाइसेस होती हैं, वो एक रिंग की फॉर्म में होती है। जैसे कि देखो, एक रिंग, दूसरा एंड तीसरा एंड फोर्थ, ठीक है। अब इसमें four one two three four, चार डिवाइसेस मैंने लगा दी, ठीक है। तो पहली डिवाइसेस मेरी डिवाइस दूसरे से कनेक्ट है, दूसरी तीसरे से कनेक्ट है, तीसरी फोर्थ से कनेक्ट है, एंड लास्ट वाली जो है वो हमारी क्या है, फर्स्ट से कनेक्ट है। तो ये होती है हमारी रिंग टोपोलॉजी। अब इसमें क्या होता है बच्चों, अगर मेरे पास एक ने कोई भी मैसेज भेजा, ठीक है, कि फोर्थ के पास चले जाओ ये मेरा मैसेज लेके, तो आपका जो मैसेज होगा वो पहले सेकंड पे आएगा, फिर थर्ड पे आएगा, फिर आपका क्या आएगा, फोर्थ पे आएगा, ठीक है। अब इन केस आपका कोई भी डिवाइस खराब हो जाता है तो आपका सिस्टम क्या हो जाता है, फेल हो जाता है, ठीक है। कोई भी केबल खराब हो जाती है तो फेल हो जाती है, क्योंकि ये पूरा सर्कल के फॉर्म में है ना, तो आपका जो क्लॉकवाइज आपका जो मैसेज है, जो भी डेटा है वो क्लॉकवाइज आएगा। अगर एक भी सिस्टम या कोई भी एक भी लाइन आपकी खराब हो जाती है तो आपका क्या होगा, वो सिस्टम फेल हो जाएगा, ठीक है। अब देखो बच्चों फोर्थ, हमने बस पढ़ ली, स्टार पढ़ ली, मैश पढ़ते हैं, रिंग पढ़ ली, अब पढ़ते हैं मैश टोपोलॉजी। देखो, ओहो वेट वेट बच्चों, आप देखिए, ओहो अब पढ़ते हैं फोर्थ मैश टोपोलॉजी। देखिए फोर्थ आपकी होती है मैश टोपोलॉजी। देखो मैश टोपोलॉजी में क्या होता है, हमारे पास एक सिस्टम ये है, दूसरा सिस्टम ये रहा, तीसरा सिस्टम ये रहा, फोर्थ सिस्टम ये रहा। तो हर सिस्टम, ये एक सिस्टम, जैसे ये मेरा पहला सिस्टम है तो ये सिस्टम इससे भी कनेक्ट है, इससे भी कनेक्ट है, इससे भी कनेक्ट है, तीनों सिस्टम से कनेक्ट है, ये भी इससे कनेक्ट है, ठीक है, इससे भी कनेक्ट है और इससे भी, इससे तो कनेक्ट है, ये, ये भी इससे कनेक्ट है और ये क्या है, इससे भी कनेक्ट है और इससे भी कनेक्ट है। तो बच्चों ये होता है mesh topology, first second and third and fourth, ठीक है, फोर्थ डिवाइस। अब इस बच्चों इसमें सबसे अच्छा सिस्टम इसमें ये है कि हर एक सिस्टम जो है डायरेक्टली कम्युनिकेट कर रहा है एक दूसरे वाले कंप्यूटर के साथ। अदर का अदर टोपोलॉजीज में बच्चों क्या हो रहा था कि अगर वो अपना मैसेज को भेज रहा है, ठीक है, तो वो क्या कर रहा है, पहले सेकंड पे जा रहा है फिर थर्ड पे जा रहा है। बस में भी सेम ऐसा हो रहा था कि वो केबल अगर मैसेज दे रही है तो सारे कंप्यूटर्स पे जाएगा, ठीक है। रिंग में भी ये हो रहा था कि सेकंड के पास जा रहा है, थर्ड के पास जा रहा है, और स्टार में भी थोड़ा, स्टार में थोड़ा अलग था कि हब डायरेक्टली कम्युनिकेट कर रहा था अपने डिवाइसेस के साथ। लेकिन मैश में क्या है, मैश में क्या है कि वो डायरेक्टली हर एक डिवाइस से मैश में, मैश टोपोलॉजी में क्या है कि एक कंप्यूटर अपनी खुद की केबल से कनेक्ट है दूसरे वाले सिस्टम के साथ। तो इसमें क्या होता है, अगर मेरी ये केबल अगर खराब हो जाती है तो क्या होगा, हमारे पूरे सिस्टम पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, समझ रहे हो आप, सिर्फ इसी केबल पे पड़ेगा। लेकिन इसमें केबलिंग कॉस्ट जो होती है इस टोपोलॉजी में केबलिंग कॉस्ट बहुत ज्यादा हो जाती है। ओके, अब आते हैं फिफ्थ हमारी होती है ट्री टोपोलॉजी। ट्री टोपोलॉजी मैंने आपको बताया ये क्या होता है, स्टार प्लस बस का कॉम्बिनेशन होता है। तो बच्चों यहाँ पे भी एक हब लगा होता है, ठीक है, ये एक यहाँ से एक डायरेक्ट डिवाइस कनेक्ट होती है इससे, यहाँ पे भी एक हब लगा होता है, यहाँ पे भी इसका एक हब लगा हुआ है, यहाँ से भी अलग डिवाइसेस कनेक्ट है। ये होती है आपकी ट्री टोपोलॉजी, ठीक है। अब इसमें देखिए बच्चों, ये होता है हमारा मेन, ये हब जो होता है हमारा मेन हब होता है, ठीक है, और ये दो हब होते हैं जो उसके साथ लगे होते हैं, सब हब बोलते हैं इसको, ठीक है। बच्चों अगर यहाँ पे आपको कोई भी कंप्यूटर खराब होता है या कोई भी हब खराब हुआ, ये वाला सब हब खराब होते हैं, तो ये आपका कंप्यूटर सिस्टम फेल हो जाता है, ठीक है, इतना इफेक्ट नहीं पड़ता और ऊपर वाले सिस्टम पे। बट इन केस ऑफ ये मेन हब, मेन हब अगर खराब हो जाता है तो आपका पूरा सिस्टम क्या हो जाता है, फेल हो जाता है। तो इस बात को आपको बहुत ध्यान रखना है कि कब क्या फेल होगा कब क्या नहीं, ठीक है बच्चों। तो आपकी ये होती है टोपोलॉजी एंड। अब आता है आपका नेक्स्ट ओएसआई मॉडल, ठीक है। अब देखो बच्चों ओएसआई मॉडल क्या होता है, ओएसआई मॉडल आपका होता है ओपन System interconnection. आप इन लोगों की फुल फॉर्म लर्न कर लीजिएगा क्योंकि ये आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछी जाती हैं। तो देखो बच्चों, ओएसआई मॉडल आपका एक स्पेसिफिक एक, एक तुम्हारा एक स्टैंडर्ड होता है ना, एक स्टैंडर्ड मॉडल है, ठीक है, जो कि आपका कम्युनिकेट करने के लिए बनाया गया है कि कैसे आपके सामने तो ये है कि एक मैसेज हमने सेंड किया और सामने वाले को रिसीव हो गया, बट उसके पीछे क्या-क्या प्रोसेस होता है, कैसे हमारा एक मैसेज दूसरे मैसेज के पास जाता है, एक मैसेज कैसे रिसीव होता है, ठीक है, अब तो वो चीज हम इसमें देखेंगे, वो पूरा इस मॉडल के थ्रू होता है, ठीक है, अंदर इंटरनल क्या प्रोसेस है, ठीक है। अब देखो, एक होती है हमारी ओएसआई मॉडल और एक होता है टीसीपी आईपी मॉडल, ठीक है। टीसीपी आईपी में सिर्फ फोर लेयर होती है और ओएसआई मॉडल हमारा सबसे स्टैंडर्ड फॉर्म में होता है, जो हमारी सेवेंथ लेयर होती है, first, second, third, fourth, fifth, six and seven, ठीक है। पहली लेयर होती है आपकी फिजिकल लेयर, ठीक है। अगर आपको कोई भी मैसेज जाता है या डेटा जाता है तो आपका कहाँ से एंटर होगा बच्चों, फिजिकल लेयर से ही एंटर होगा। उसके बाद डेटा लिंक पे जाएगा, डेटा लिंक पे जाएगा, फिर नेटवर्क के पास जाएगा, नेटवर्क लेयर के पास, यहाँ पे वो पैकेट डेटा लिंक पे जाएगा तो वो डेटा का क्या करेगा, फ्रेम बना के दे देगा, ठीक है। जब वो और ऊपर जाएगा, नेटवर्क के पास जाएगा, तो वो उसको पैकेट के फॉर्म में बना के दे देगा। जो आपका डेटा होगा वो पैकेट के फॉर्म में बन के चला आएगा। फिर ट्रांसपोर्ट लेयर में क्या होता है कि ये आपको मेन जो आपका है एकदम स्टार्टिंग से लेके इनिशियल से लेके जो डेस्टिनेशन आपकी बनी है वहां तक आपका पूरा रूट बताएगा कि वही यहाँ से होके आपको यहाँ तक जाना है। आपको प्रॉपर रूट बताएगा कि, कि यहाँ से अगर आप अपना डेटा को सेंड करोगे तो बिल्कुल भी आपका, आपका जो पैकेट्स जो जा रहे हैं, मैसेज जो जा रहा है, इंफॉर्मेशन जो जा रही है वो डिस्कनेक्ट नहीं होगी, ठीक है। आगे आती है आपकी सेशन, सेशन लेयर, जिसमें कि आपको देखता है कि आपका डेटा अगर इनक्रिप्ट होता है तो उसको वही बता देता है। अगर कोई भी एरर होती है, कोई खराबी होती है, तो वो क्या करता है, सेशन लेयर उसको बता देता है। नेक्स्ट आती है आपकी प्रेजेंटेशन लेयर, जो आपकी चीजों को प्रेजेंट करता है, ठीक है। फिर उसके बाद आती है एप्लीकेशन लेयर। तो यूजर जो होता है वो डायरेक्ट एप्लीकेशन लेयर से ही कनेक्ट होता है। जैसे आपने देखा होगा आपके कितने सारे ऐप होते हैं ना, एप्लीकेशन लेयर, तो यूजर डायरेक्टली उससे कनेक्ट होता है, उसके पीछे का आपका डेटा का ये सारा प्रोसेस होता है इन, इन ओएसआई मॉडल में, ठीक है। अब टीसीपी आईपी की बात करेंगे। अब इसकी फुल फॉर्म क्या है ये लोग आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे, क्योंकि मैं ये चीज आपको बहुत बार पढ़ा चुकी हूँ, तो इसको आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, ठीक है। तो मैं आपका आंसर देखूंगी, देखूंगी फिर, ठीक है। अब देखो एप्लीकेशन, ये टीसीपी आईपी होते हैं फोर लेयर्स के। सबसे पहली जो हमारी होती है फिजिकल लेयर और डेटा लिंक लेयर, वो अब जो दो लेयर होती है वो दो बनके हमारी बनती है एक नेटवर्क एसेस लेयर, ठीक है। उसके बाद नेटवर्क लेयर, नेटवर्क लेयर के साथ ट्रांसपोर्ट लेयर, ट्रांसपोर्ट के साथ, और उतनी के ऊपर जो तीन लेयर होती है session layer, present layer and application layer, वो लेयर आपकी बनती है एप्लीकेशन लेयर। तीनों लेयर को बना के टीसीपी क्या करता है, एक ही लेयर को बना लेता है, ठीक है।
अच्छा बच्चों बस ठीक है आज, ठीक है, अब ये हमारा प्रतिज्ञा बैच है 2.0। अगर आपको और अच्छे से पढ़ना है और मतलब एकदम डीप जा, जाके पढ़ना है ना बच्चों आपको, तो हमारा ये नया बैच लॉन्च हुआ है CUET PG LLB 2024 का, ठीक है। तो आप इसको एक बार देख लीजिएगा Adda247 की साइट पर जाके। और ये अगर आपको और ज़्यादा डिस्काउंट चाहिए तो आप मेरा ये कोड लगा सकते हैं अस्मी 80। और मैं फिर से कह रही हूँ, अगर आसमान में मोर उड़ना है तो अस्मी 80 कोड आपको लगाना ही है, ठीक है। अब आपको बैचेस में ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, स्ट्रेटेजी, पीडीएफ, वीडियो, ये आपका जितना भी है, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही, मैम की क्लास हो रही है तो मैं चलती हूँ। आज के लिए इतना ही। खुश रहो, स्वस्थ रहो और अच्छे से पढ़ते रहो, बिल्कुल, ठीक है। चलो thank you बच्चों।